नमस्कार साथियों, मैं Dr. Sushil Dubey. दुनिया भर के साइंटिस्ट और डॉक्टर्स का ये अनुमान है कि जब कोविड नाइन्टीन की तीसरी लहर भारत देश के वासियों से टकराएगी तो उसका सबसे ज़्यादा, सबसे अधिक असर हमारे देश के नौनिहालों पर होगा, यानी कि हमारे देश के बच्चों पर इसका सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ेगा। लेकिन उस थर्ड वेव के पहले, उस तीसरी लहर से पहले भी एक साइलेंट किलर है जो कोविड नाइन्टीन से ही संबंधित है और ये उसी का एक कॉम्प्लिकेशन है जो बच्चों में देखा जा रहा है। हम उस साइलेंट किलर की बात कर रहे हैं जो छुपा हुआ है, इसलिए बेहद सावधान रहने की ज़रूरत है और बच्चों में आने वाले हर सिम्टम को सतर्कता और सावधानी से परखने की ज़रूरत है। जिस साइलेंट किलर की हम बात कर रहे हैं उसे हम MISC कहते हैं। ये एक Post Covid कॉम्प्लिकेशन है जो, अ, कोविड से रिकवर होने वाले बच्चों में दो से चार हफ्तों के बाद देखे जाते हैं। दो से चार हफ्तों के बाद ये बीमारी दस्तक देती है। सबसे पहले हम इसका मतलब समझ लेते हैं कि ये MISC का मतलब क्या होता है। MISC का मतलब होता है multi system inflammatory syndrome in children. तो MISC क्या होता है? MISC का मतलब होता है multi system inflammatory syndrome in children. इस MISC को कई जगह पर PIMS यानी PIMS भी कहा जाता है। इसका मतलब होता है paediatric multi system inflammatory syndrome. तो जैसा कि हम बता ही चुके हैं कि ये MISC एक Post Covid कॉम्प्लिकेशन है। Post Covid मतलब कोविड हो जाने के बाद, तो ये Post Covid कॉम्प्लिकेशन है। तो जो बच्चे Coronavirus से संक्रमित होकर ठीक हो जाते हैं उन बच्चों के शरीर में कोविड एंटीबॉडीज़ तैयार हो जाते हैं। आम तौर पर होता यह है कि क्योंकि बच्चों की इम्यूनिटी अच्छी होती है तो पहली वेव और सेकेंड वेव में ये देखा गया कि बच्चों में सबसे ज़-, कम संक्रमण लगा है। लेकिन ऐसा हुआ है कि बहुत सारे बच्चे इन्फेक्ट तो हुए हैं पर वो असिम्टोमेटिक हो गए हैं, यानी उनके अंदर कोई लक्षण आए नहीं। तो ऐसे बच्चों में भी एंटीबॉडीज़ डेवलप हो गए हैं। तो जो भी बच्चे Coronavirus से संक्रमित हुए उनके शरीर में जब वो ठीक हो जाते हैं तो एंटीबॉडीज़ तैयार हो जाते हैं और यही एंटीबॉडीज़, ये एंटीबॉडीज़ शरीर के अलग-अलग अंगों में सूजन पैदा कर देते हैं। ये सभी बच्चों में नहीं हो रहा है, कुछ बच्चों में हो रहा है। इसकी संख्या बहुत कम है, लेकिन र-, रेयर भले है पर ये कॉम्प्लिकेशन बेहद नाजुक स्थिति में ले जा सकता है। तो ये एंटीबॉडीज़ शरीर के अलग-अलग अंगों में सूजन पैदा कर देते हैं, जैसे कि हार्ट में सूजन कर देते हैं, किडनी में सूजन कर देते हैं, ब्रेन में सूजन कर देते हैं, इंटेस्टाइन्स में हो जाता है, स्टमक में हो जाता है।
इस इन्फ्लेमेशन के कारण ये एक लाइफ थ्रेटनिंग कॉम्प्लिकेशन हो सकता है। ऐसे बच्चों में R T P C R negative होगा, लेकिन ब्लड में कोविड एंटीबॉडीज़ पॉजिटिव होंगे। ऐसा कोई फिक्स्ड कंफर्मेटरी ब्लड टेस्ट भी नहीं है जिससे कि इसको डायग्नोज किया जा सके। केवल क्लिनिकल प्रेजेंटेशन होगा, उन क्लिनिकल प्रेजेंटेशन के आधार पर इवैल्यूएट करके हम डायग्नोसिस पर पहुंच सकते हैं। केवल सिम्टम्स का मूल्यांकन करके ही MISC को या multi system inflammatory syndrome in children को डायग्नोज किया जा सकता है। इसलिए बच्चों में आने वाले हर सिम्टम को ध्यान देने की ज़रूरत है। ये MISC दो साल से लेकर 19 साल तक के उम्र के बच, वाले बच्चों में ज़्यादातर देखा जाता है और कोविड संक्रमण लगने के बाद दो हफ्तों से लेकर चार हफ्तों के बीच में ये बीमारी दस्तक देती है, ये बीमारी अपने आप को प्रेजेंट करती है। तो बच्चों में आने वाले हर सिम्टम को बहुत बारीकी से समझने की ज़रूरत है। बच्चों में अगर फीवर तीन दिन से ज़्यादा का समय अगर उसने बिता दिया है तो हमारे कान खड़े हो जाने चाहिए और हमको इस बीमारी के बारे में सोचना चाहिए, हमको उसका मूल्यांकन करना चाहिए। तो अपने बच्चों के बच्चों में आने वाले सिम्टम्स को बहुत ध्यान से समझिए और सतर्क रहिए, सावधान रहिए।